हाँ जी, so done with your break, आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। तो चलिए, ब्रेक से पहले हमने जो डिस्कस किया था that was about your syllabus. आपके सिलेबस में क्या क्या है, आप लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, अगले 70 डेज में क्या क्या होने वाला है, वो सब हमने डिस्कस किया था। चलिए अब अपन, अपन बात करते हैं कि सर, अब हम लोग एक बात करते हैं कि सर एक बात बताइए आप, हमको कौन कौन सी बुक्स मिलने वाली है इस बैच में। तो इस बैच में जो आपको बुक मिलेगी, one is the compact, compact है वो मिलेगी। अब जो कॉम्पैक्ट जो है वो कॉम्पैक्ट में क्या होता है कि लाइक आपको थियोरिटिकल बहुत इजी लैंग्वेज में थियरी लिखी होती है, दैट इज द कॉम्पैक्ट। दूसरा जो उसके साथ में मिलेगा that is the compiler, compiler and एक बुक मिलेगा that is the bare act का। बेयर एक्ट मींस जो आपका लॉ का जो रॉ फॉर्म रहता है वो वाला रॉ फॉर्म, मतलब क्या क्या लाइक लॉ में है, that is exactly bare act, that is the raw form of the law, that is the bare act. ठीक है, चलिए अब आप मुझे बोलोगे कि सर एक तो कॉम्पैक्ट रहेगी, एक कंपाइलर रहेगा, एक आपका बेयर एक्ट रहेगा, लेकिन कॉम्पैक्ट कंपाइलर जो है इस बार आपको दो वॉल्यूम में मिलेंगे, that is the volume 1 and फिर मिलेगा आपको वॉल्यूम 2। वॉल्यूम 1 आपको अभी आ जाएगा दो दिन में, वॉल्यूम 2 आपको बाद में मिलेगा, सेम विद द कंपाइलर। जैसे मैं आपको बताऊं, दिस इज द कॉम्पैक्ट, ये जो है ये आपका कॉम्पैक्ट है वॉल्यूम 1, और वॉल्यूम 1 जो है इसमें मैंने 20 टॉपिक्स अभी ले रखे हैं, वैसे ही आपके पास वॉल्यूम 2 भी आएगा। कॉम्पैक्ट है वो बहुत ही वैसी बुक है, बड़ी इंटरेस्टिंग सी बुक है, बहुत अच्छी सी बुक है करके, ठीक है। और इस बुक में जहां जहां पे अमेंडमेंट रहेगा उसको ग्रीन कलर में डाला होगा, means it is a colour coded book. Normally blue colour, जो जो चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है उसके लिए I have use the red colour करके, ठीक है। एंड जहां पे अमेंडमेंट रहेगा वहां पे आपका ग्रीन कलर है वो यूज होगा जहां जहां अमेंडमेंट होगा, ठीक है। तो चलिए ये जो बुक रहेगी इसमें जैसे जहां जहां अमेंडमेंट रहेगा there we have use the colour that is the green colour. जैसे फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे कंपनीज के लिए, तो फॉरेन कंपनीज के लिए पहले टैक्स रेट 40% हुई थी, हुआ करती थी, but now you know that Nirmala Sitharaman ji ने बोला अब फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट इज 35%। तो जब फॉरेन कंपनी के लिए 35% का टैक्स रेट है, this is the amendment, so I have use the green colour, तो this is the colour coded book करके, ठीक है। उसके साथ साथ में जहां जहां अमेंडमेंट रहेंगे, मींस जहां जहां अमेंडमेंट रहेंगे वहां पे आपका कलर है वो चेंज हो जाएगा, that is the green colour. तो जैसे अमेंडमेंट आपका ये सेक्शन 115 बीएससी में अमेंडमेंट हो गया इस साल से, और ये अमेंडेड हुई है बाय फाइनेंस एक्ट 2024 से with effect from assessment year 25-26 से, तो आपको 3 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। फिर 3 लाख टू 7 लाख, 7 लाख टू 10 लाख, 10 लाख टू 12 लाख, 12 लाख टू 15 लाख, वैसा स्लैब रेट चेंज हुआ है यहाँ पे। तो ये आपका अमेंडमेंट है, तो ये आपका रहेगा ग्रीन कलर में। So amendment is in green colour. जो आपको सबसे ज्यादा जरूरी पॉइंट रहेंगे वो आपके रेड कलर में रहेंगे, बाकी वाला पॉइंट है वो आपका ब्लू कलर में रहेगा, हेडिंग जो रहेगा वो हमेशा ब्लैक कलर में रहेगा। So this is the colour combination I have use in the book that is called compact. Compact कितने पेजेस की रहेगी? So compact will be around आपका 450 पेजेस, अराउंड 450 पेजेस है। उस 450 पेजेस की बुक रहेगी जिसमें आपका पूरा income tax including international taxation है वो कवर होगा। तो 450 पेजेस का आपका थियोरेटिकल बुक रहेगा, ठीक है। चलिए उसके साथ साथ में ये कॉम्पैक्ट रहेगी, उसके साथ में आपको एक मिलेगा कंपाइलर। कंपाइलर भी आपको टू पार्ट्स में मिलेगा और कंपाइलर में क्या रहेगा, आपके पुराने क्वेश्चंस रहेंगे और क्वेश्चंस जो आईसीएआई ने दे रखे हैं वो क्वेश्चंस भी रहेंगे और उसके साथ साथ में पुराने कोई आरटीपी के, एमटीपी के जो मुझे लगता है बहुत अच्छे क्वेश्चन है या कुछ हैंडमेड क्वेश्चन जो मैंने बनाए हैं वो आपके कंपाइलर में क्वेश्चन रहेंगे। क्वेश्चन आंसर साथ में रहेगा, क्वेश्चन है वो ब्लू कलर में रहेगा, आंसर जो है वो ब्लैक कलर में रहेगा। और मैंने यहां पे दे रखा होगा कि वो क्वेश्चन मैंने कहां से लिया है। जैसे ये डाइवर्जन ऑफ इनकम, ये आपका स्टडी मैट का क्वेश्चन है, ये आपका स्टडी मैट का क्वेश्चन है। तो जो स्टडी मैट के क्वेश्चन रहेंगे वहां लिखा होगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो हैंडमेड क्वेश्चन है जो मैंने बनाए हैं। तो जैसे ये वाला क्वेश्चन है बीबी प्राइवेट लिमिटेड, ये 115 बीएससी से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन लिया है, ये हैंडमेड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने बनाया है तो ये हैंडमेड लिखा होगा। अगर कोई क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो मैंने आरटीपी से लिए है तो यहां लिखा होगा मैंने आरटीपी से लिए है, ये हैंडमेड है तो हैंडमेड लिखा होगा करके, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है, ये मैंने लिया है 115 बीएबी पे क्वेश्चन है, ये मैंने ऑप्ट किया है दिसंबर 2021 एग्जाम से, लेकिन उसके साथ साथ मैंने कुछ और अदर एडजस्टमेंट है वो मैंने इंक्लूड किए हैं। तो मैं हर क्वेश्चन के ऊपर ये लिखा होगा कि ये क्वेश्चन मैंने कहां से लिया गया है, तो जिससे आपको ये आइडिया रहेगा कि ये क्वेश्चन कहां से सर ने लिया है, ठीक है। उसके साथ साथ में कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो मैं इंटर से लिए हैं फाइनल में, बिकॉज इंटर में भी बहुत बार ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी बनते हैं जो फाइनल के लिए भी ज्यादा रिलेवेंट हो सकते हैं। तो मैं बता दूं, इंटर का या आरटीपी का क्वेश्चन है दिसंबर 21 का, तो इंटर का क्वेश्चन मैंने फाइनल में ऑप्ट किया है। आपको लगेगा सर इंटर का क्वेश्चन हम फाइनल में करेंगे, भाई साहब जब आप ये करोगे ना तब समझ में आएगा कि ये क्वेश्चन कितना अच्छा है। धीरज करके क्वेश्चन है, शायद इंटरमीडिएट अगर आपने लास्ट के एक दो साल में किया होगा तब आपको पता चलेगा करके, ठीक है, ये क्वेश्चन। उसके साथ में अगर कोई क्वेश्चन मैंने आरटीपी से लिया है तो देखिए ये सिमिलर क्वेश्चन आपके आरटीपी मई 2023 में भी था, तो मैंने सेम नहीं लिया बट मैंने बोला है कि सिमिलर क्वेश्चन आपके आरटीपी में भी था। So this is your compiler, ये आपके लिए जो कंपाइलर रहेगा वो मिलेगा। कब तक मिलेगा? जल्दी मिल जाएगा। उसके बाद में तीसरी बुक जो मैं बोल रहा था that is the bare act. तो मैंने क्या किया है, कुछ सेक्शन की as it is raw language भी ली है यहाँ पे। ये बुक आपके ज्यादा काम की है नहीं, सिर्फ कभी-कभी हमको जब जरूरत रहेगी कि लॉ में क्या लिखा हुआ है, बेयर एक्ट में क्या लिखा हुआ है करके, ठीक है, जब उसका एनालिसिस करना रहेगा तब अपन यहां से करेंगे। ये सेक्शन 87 ए की ये बेयर लैंग्वेज है। बेयर लैंग्वेज में जैसा लॉ में एक्ट में दे रखा है वो एज इट इज लैंग्वेज है, इसको कोई भी मैनिपुलेट नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, एज इट इज वो लैंग्वेज हमने ले ली। जैसे 115 बी डबल ए है तो उसकी लैंग्वेज हमने एज इट इज ले ली, notwithstanding anything contain in law, तो ये अपन जब सीखेंगे तब आपको समझ में आएगा। This is the bare act का बुक, ये कोई ज्यादा रिलेवेंट नहीं रहेगा, साइड में इसको रखेंगे, जब जब अपने को जरूरत रहेगी, जब जब अपने को रेफर करना रहेगा, जब जब उसको अपने को पढ़ना रहेगा, तब अपन उससे पढ़ेंगे। तो ये तीन बुक्स आपकी रहेगी जो आपको मिलने वाली है। यस, कॉम्पैक्ट एंड कंपाइलर आपको दो पार्ट में मिलेगा, volume 1 and volume 2। Why two parts? Because this time like you know that नया बजट आया है, उसको एक्ट बनेगा अभी 2-3 दिन में, तो इसके लिए मैंने सेकंड पार्ट रखा है कि कुछ और अमेंडमेंट आ गए तो I can incorporate in the volume 2 करके, ठीक है। चलिए, कुछ नोटिफिकेशन सर्कुलर्स वगैरह आए तो दैट आई कैन इनकॉर्पोरेट, इसके लिए मैंने ऐसा किया है। चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं। तो सर ये आपकी बुक्स वाला जो डाउट है वो आपका क्लियर हो जाता है कि बुक्स में कॉम्पैक्ट मिलेगा, कंपाइलर मिलेगा, बेयर एक्ट मिलेगा। अब आप मुझे ये बोलोगे कि सर कि सर आपके पास इनकम टैक्स एक्ट है, बहुत अच्छी बात है, आप इनकम टैक्स एक्ट को जो है वो कैरी कर सकते हैं व्हेनेवर यू वांट, आप कर सकते हैं, आप रीड करना चाहे आप कर सकते हैं, कुछ डाउट है आप मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप मुझसे बात कर सकते हैं, ठीक है। आपको डाउट कैसे सॉल्व होंगे, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना रहेगा, वो एप्लीकेशन मैं आपको कल बता दूंगा। कल मैं यहाँ पे एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा, वो एप्लीकेशन को डाउन, डाउनलोड करके वहीं पे आपको डाउट्स पूछने हैं, और डाउट्स वहां पूछने के बाद आपके जो टेस्ट पेपर वगैरह रहेंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ हर हर वीकेंड को एक टेस्ट लेंगे, तो जो वीकेंड का जो टेस्ट रहेगा वो भी आपको वहीं पे मिलेगा, कुछ एमसीक्यू वाला टेस्ट, तो मतलब अपना कम्युनिकेशन उस एप्लीकेशन के माध्यम से होगा। That is the BB prep करके एक ऐप है, आपको मैं कल उसका लिंक दूंगा यहाँ पे, तो यहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आपका क्वेश्चन ये आता है कि सर क्या हम ये जो बुक्स पढ़ेंगे तो इसके बाद हमको आईसीएआई का मॉड्यूल क्या हमको कवर करना है अलग से, उसको देखना है? Answer is no, there is no need of that. Answer is no. आपको एक डायरेक्ट टैक्स ऐसा पेपर है, आप बाकी पेपर में भले देखिएगा, आप एफ आर है, ए एफ एम है, उसमें जरूर आपको देखना चाहिए, लेकिन आपको टैक्स के पेपर में आपको आईसीएआई का मॉड्यूल, आईसीएआई का मटेरियल आप नहीं देखोगे, बिल्कुल भी आप छोड़ दोगे, इग्नोर कर दोगे, चलेगा। I am going to cover in compiler, जो कंपाइलर रहेगा उसमें आपके आईसीएआई के मॉड्यूल के 100% क्वेश्चन कवर होंगे, या फिर मैंने कुछ क्वेश्चन को स्किप किया हो सकता है जो कि ज्यादा जरूरी नहीं है या बहुत इजी इजी है, बिकॉज आईसीएआई जब समझाती है तो हो सकता है कि इजी क्वेश्चन दे दिया, फिर इजी दे दिया, फिर उससे हार्ड दे दिया, फिर उससे हार्ड दे दिया, तो मैं जो एकदम एक्सट्रीम लेवल के हार्ड क्वेश्चन है वो मैंने लिए हैं। कोई हो सकता है सिंपल सिंपल सा कोई कैलकुलेशन है वो मैंने इग्नोर कर दिया हो, तो आप आईसीएआई का मॉड्यूल को डायरेक्ट टैक्स पेपर के लिए नहीं देखोगे चलेगा, there is no need to check the ICAI module. आप जो है वो ये जो बुक है कॉम्पैक्ट एंड कंपाइलर, उस पर आप 100% रिलाई कर सकते हैं।
अब आप बोलोगे सर हमारा तो टारगेट है कि लाइक हमको रैंक लानी है और रैंक लाने के लिए क्या हमको आईसीएआई मॉड्यूल भी पढ़ना चाहिए? Answer is no, because that is what I got the feedback from the ranker. अगर आप ए आर वन की बात करोगे, जो शिवम करके बंदा है इस बार का मई 2024 का, शिवम मिश्रा, आप उसका इंटरव्यू देख लीजिए, आप उससे बात कर लीजिए। He mentioned that के for all other subject he referred the ICAI module but except the direct tax. Direct tax के लिए उसने आईसीएआई का बिल्कुल मॉड्यूल नहीं देखा था। Directly he just went through the compact and compiler and that is the sufficient. And he mentioned that कि कंपाइलर में जो क्वेश्चन है उसका लेवल बहुत अच्छा है, तो आप डायरेक्टली जो है वो कॉम्पैक्ट कंपाइलर, यही आपका बेस मटेरियल होना चाहिए। 450 पेजेस का आपको कॉम्पैक्ट मिलेगा अप्रॉक्स एंड 500 पेजेस के अप्रॉक्स है वो आपको कंपाइलर मिलेगा। तो this 950 pages are sufficient for you, just you have to rely on this और आपको यही पढ़ना है करके, ठीक है। चलिए उसके बाद ए आर थ्री जो किरण का मैंने इंटरव्यू लिया था, आप इंटरव्यू देख सकते हो हमारी वेबसाइट, लाइक उसने भी यही बोला था कि sir for the DT I just go through the compact and compiler, तो आप इतना पढ़ लेंगे, दैट इज द काफी है करके, ठीक है। चलिए अब किसी का क्वेश्चन ये रहेगा सर कंपाइलर में जो क्वेश्चन है वो सब क्या आप क्लास में कराओगे? आंसर इज बिग नो। अगर मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो आप करोगे क्या करके, ठीक है। तो मैं question, selected question I will discuss, I will solve in the classroom, but remaining question you have to solve it your homework. आपको घर पे भी होमवर्क थोड़ा करना पड़ेगा, बिना होमवर्क किए कुछ नहीं होने वाला, होमवर्क तो खुद को ही करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद में एक और चीज समझते हैं, उसके बाद में एक और चीज समझते हैं। आपका डाउट ये रहेगा क्या हमको कोई नोटबुक बनाना है या नहीं? नोटबुक देखो, अगर आपको एक आधा नोटबुक बनाना है तो आप बना देना आपके रफ काम के लिए, या जैसे आप मैंने पेपर दिया उसको सॉल्व करने के लिए, तो आप एक नोटबुक रख लेना चाहिए। तो 200 पेजेस का, ज्यादा पेजेस की जरूरत है नहीं, 200 पेजेस का आप एक नोटबुक बना लीजिए एंड उसके साथ में नोटबुक बना लिया, उसके साथ में आपको एक है ना स्टिकी नोट अपने साथ में रखना है हर रोज। कल परसों से जब आपके पास बुक आ जाएगी उसके बाद आपको स्टिकी नोट साथ में रखना है। स्टिकी नोट्स जो है वो आपको साथ में रखता है। स्टिकी नोट्स किसको बोलते हैं पता है ना, वो येलो कलर के एक नोट्स आते हैं, ठीक है, पतले से, जहां चाहिए वो चिपका दो बुक में, ठीक है। तो वो स्टिकी नोट्स है, वो स्टिकी नोट्स है वो आपको रखना है, क्योंकि क्या होगा, बहुत बार ऐसा होगा कि मैंने यहां पे कुछ ड्रॉ किया या मैंने यहां पे कुछ, यहां पे कुछ बनाया और आपको लगता है ये मुझे लिखना चाहिए, तो आप चुपचाप क्या करिए, उस स्टिकी नोट्स पे बना के और जिस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड था वहां पे उसको चिपका दीजिए। तो आपके पास में स्टिकी नोट्स है, वो स्टिकी नोट्स जो है वो आपको कैरी करना है। तो आपको 200 पेजेस का बुक है, ये आपके पास ऑप्शनल है, बट तो भी आप बना लीजिए, क्योंकि कभी रफ काम होगा, आपको क्वेश्चन दिया सॉल्व करने के लिए, सॉल्यूशन बुक में रहेगा बट आप सॉल्यूशन ना देखिए, आप पहले खुद ट्राई करिए, उसके बाद आप सॉल्यूशन देखिए। तो 200 पेजेस का एक बुक बनाइए और उसके साथ में जो मैंने बोला आपके स्टिकी नोट्स है, वो स्टिकी नोट्स है वो आप साथ में रखेंगे और उसके साथ में जहां जहां आपको लगता है आप अपनी कॉम्पैक्ट में चिपकाते जाएंगे करके, ठीक है। चलिए अब अपन, ये तो हो गई बुक की बात, ये आपके प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी। चलिए अब अपन चलते हैं सब्जेक्ट पे। बहुत देर हो गई सर, सब्जेक्ट से बात ही नहीं की, अब अपन बात करते हैं सब्जेक्ट पे। चलिए, हम जो पढ़ने वाले हैं वो इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं? Income tax law, income tax laws. मुझे एक बात बताइए, इनकम टैक्स लॉज में बहुत सारी सेक्शंस होती है। जैसे एक बात बताओ, जैसे ये लिखा हुआ है सेक्शन 15(3)(5B, इसको कैसे रीड करेंगे? इसको कैसे रीड करेंगे? इसको कैसे रीड करेंगे? चलो बताइए आप मुझे, how we will read it. हम इसको रीड कैसे करेंगे? इसको कैसा बोलेंगे? सेक्शन। इसको क्या बोलेंगे? इसको क्या बोलेंगे? इसको क्या बोलेंगे? इसको कैसे रीड करेंगे? किसी को फोन पे बताना है तो फोन पे आप कैसे बताओगे? ऐसे बताओगे कि काम कर, पहले 15 लिख, फिर ब्रैकेट खोल के 3 लिख, फिर उसमें एक और ब्रैकेट खोल के 5 लिख, उसके बाद अब बी लिख, क्या ऐसा बोलेंगे? How you will read it? Right answer is, मैं बता दूं, सबसे पहले जो लिखा होगा that is called your section, ये आपका सेक्शन है। उसके बाद जो लिखा होता है उसको बोला जाता है सब सेक्शन। उसके बाद जो लिखा होगा इसको बोला जाएगा क्लॉज, एंड उसके बाद जो लिखा होगा उसको बोला जाएगा सब क्लॉज। तो इसको हम ऐसे रीड करेंगे, that is section 15, sub section 3, clause 5 and sub clause B. इसको एक्चुअली जब ऐसे लिखा जाता है ना, वो उसमें ग्रीष्मा तुम सही बोल रही हो, उसमें जो लिखा जाता है वो ऐसा लिखा जाता है सबसे पहले कि sub clause B of clause 5 of sub section 3 of section 15 लिखा ऐसे जाता है। बट आप इसको ऐसा याद रखिए, पहले जो लिखा होता है वो सेक्शन है होता है, उसके बाद जो लिखा होगा वो सब सेक्शन होगा, उसके बाद जो लिखा होगा वो क्लॉज होगा, एंड उसके बाद जो लिखा होगा वो सब क्लॉज होगा करके, ठीक है। तो दैट इज द सेक्शन, ये तुम्हारा सब सेक्शन है, ये तुम्हारा क्लॉज है, ये तुम्हारा सब क्लॉज है, ठीक है। तो सेक्शन के साथ में जो लिखा होता है वो आपका सब सेक्शन होता है, उसके बाद में क्लॉज, उसके बाद में सब क्लॉज। आर्यन, अब एक और चीज समझ, लेकिन एक बात बताओ, अगर आपका ऐसे लिखा हुआ है सेक्शन 2 11, इसको क्या पढ़ेंगे? सेक्शन 2 क्लॉज 11 या सब सेक्शन 11?
सेक्शन 2 क्लॉज 11 या सब सेक्शन 11, क्लॉज 11 या सब सेक्शन 11, सेक्शन 2 क्लॉज 11 या सब सेक्शन 11, सेक्शन 2 क्लॉज 11 या सब सेक्शन। हम्म, राइट आंसर इज, इसको बोलेंगे सेक्शन एंड इसको बोलेंगे 11 जो लिखा हुआ है इसको बोलेंगे क्लॉज, इसको बोलेंगे क्लॉज, नॉट सबसेक्शन। अब आप मुझे पूछोगे सर कब हमको सेक्शन के साथ में जो लिखा है उसको क्लॉज बोलना है एंड कब हमको सबसेक्शन बोलना है? क्योंकि एक बात बताओ, आप जो मैं यहां बोल रहा हूं 11 को आप क्लॉज बोलना है यहां पे, सेक्शन 2 क्लॉज 11, एंड यहां पे बोल रहा हूं सेक्शन 15 सब सेक्शन 3। कोई मुझे बता सकता है कि कब हमको सब सेक्शन बोलना है एंड कब हमको क्लॉज बोलना है? जैसे यहां वापस लिख रहा हूं, जैसे सेक्शन मान लो 11.5 है तो इसको 11 को सेक्शन और इसको सब सेक्शन बोलेंगे। लेकिन सेक्शन 10.1 है मान लो, तो सेक्शन 10 में इसको सेक्शन बोलेंगे और इसको क्लॉज बोलेंगे। हाँ, सेक्शन 10 में भी 10 is a section, 1 is a clause, but 11 में सेक्शन सब सेक्शन। जो लोग सेक्शन 2 पे बैठे थे उनको मैं 10 तक खींचाया, 10 पे लेके आ गया। अब बताओ शशांक, तो मैं तो 10 की बात कर रहा हूं, 10 में क्लॉज बोल रहा हूं मैं, 10 जो है उसमें मैं तो क्लॉज बोल रहा हूं। हम्म, चलिए बताइए कब आपको क्लॉज बोलना है, कब आपको सबसेक्शन बोलना है।
चलो मैं बताता हूं, टेंशन मत लो। देखो अगर कहीं पे बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर किया, that is Rohit, very good, Mansha, हम्म, चलिए गुनगुन, कितना अच्छा नाम है ना गुनगुन, मेघा, विक्रम भाई, विकास। चलिए अब मैं आपको बता दूं कब आपको क्लॉज बोलना है, कब आपको सबसेक्शन बोलना है। देखो अगर कोई भी ऐसी लिस्ट है, जैसे मान लो 11 1, 11 2, 11 3, 11 4, एंड अगर आपका इसका एक दूसरे से लिंक है, लिंक लिंक है, तो इसको हम बोलेंगे सबसेक्शन, सबसेक्शन। बट अगर मान लो ऐसी कोई लिस्ट दे रखी है जैसे 2 1, 222, 223, अगर ऐसी कोई लिस्ट है और इसका आपस में एक दूसरे से कोई लिंकेज नहीं है, उसको बोलना है क्लॉज। वापस बोल रहा हूं मैं, समझने की कोशिश करना। जब कोई भी सेक्शन है उसके बाद मान लो एक और पॉइंट है, उसके बाद एक और पॉइंट है, और उसका आपस में इंटरलिंक है, लिंकेज है, तो वहां पे सबसेक्शन बोलेंगे। और गाइस जहां पे आपका कोई लिंकेज नहीं है, आपस में एक दूसरे से कुछ भी लिंकेज नहीं है, एक दूसरे से एक कोई लिंकेज नहीं है, इंडिपेंडेंट है, तो उसको अपन बोलेंगे क्लॉज। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक बात बताऊं, सेक्शन 2 जो होती है वो आपके डेफिनेशन की सेक्शन होती है। सेक्शन 2 जो है वो डेफिनेशन की सेक्शन है। तो सेक्शन 2 जो डेफिनेशन की सेक्शन है, तो एक बात बताइए, इसमें अलग अलग डेफिनेशन दे रखी है। जैसे 211 मान लो उन्होंने ब्लॉक ऑफ असेट की डेफिनेशन दे रखी है, उसके बाद 242A में उन्होंने short term long term asset की डेफिनेशन दे रखी है, उसके बाद उन्होंने 222 में डिविडेंड की डेफिनेशन दे रखी है। ऐसे ही एक डेफिनेशन उन्होंने डोमेस्टिक कंपनी की दे रखी है जिसका आपस में कोई भी लिंकेज नहीं है। मींस एक पॉइंट का दूसरे पॉइंट से कोई भी लिंकेज नहीं है। अगर एक दूसरे का लिंकेज नहीं है तो वहां पे आपको क्लॉज बोलना है। क्योंकि आप अगर सेक्शन 2 को जाके देखते हो, फॉर एन एग्जांपल मैं यहां पे लेके आया आपका इनकम टैक्स की वेबसाइट को अपन बहुत बार खोलेंगे इस बैच में, income tax India G O V dot in. And अगर मैं यहां पे टैक्स लॉज एंड रूल्स में जाता हूं और टैक्स लॉज में जाके मैं इनकम टैक्स एक्ट में जाता हूं, और इनकम टैक्स एक्ट में आप देखोगे कि यहां पे मैं सेक्शन टू जो है वो सेक्शन टू को अगर यहां पे ओपन कर रहा हूं तो देखो सेक्शन टू में क्या दे रखा है, in the act, in this act unless context otherwise required. यहां पे टू वन दे रखा है एडवांस टैक्स की डेफिनेशन, वन ए में दे रखी है एग्रीकल्चर इनकम की डेफिनेशन, उसके बाद वन बी में दे रखा है अमलगमेशन क्या होता है, वन सी में दे रखा है एडिशनल कमिश्नर क्या होता है। तो गाइस ये डेफिनेशन दे रखी है, इसका एक दूसरे से कोई भी लिंकेज नहीं है। वहां पे क्लॉज बोलने का, क्या बोलने का, क्लॉज बोलने का। अब एक बात समझना, ऐसे ही आपको अभी एक और मैंने सेक्शन बोला टेन, तो टेन में जो है, चलो मैं यहां पे आपके सेक्शन टेन खोलता हूं, तो सेक्शन टेन है वो एग्जेम्पशन की बात करता है, और सेक्शन टेन में जब आप एग्जेम्पशन देखोगे तो यहां पे देखिए सेक्शन टेन जो है, सेक्शन टेन एग्जेम्पशन की बात कर रहा है। क्या बोला हुआ है कि ये वाली इनकम है वो एग्जेम्प्ट है, कौन कौन सी, एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है। उसके बाद यहां पे टू ए में कुछ बोला हुआ है कि पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से जो रेम्यूनरेशन मिलता है वो एग्जेम्प्ट है, ठीक है। उसके बाद फोर में बोला हुआ है नॉन रेजिडेंट की कुछ इनकम एग्जेम्प्ट है। तो बेटा इनका आपस में एक दूसरे से लिंकेज नहीं है, इसके लिए इसको क्लॉज बोलेंगे। लेकिन बाकी जितनी भी आप सेक्शन देखोगे ना, वहां पे एक दूसरे से लिंकेज होगा, वहां पे सब सेक्शन बोलेंगे। अब आप बोलोगे सर हम कैसे मान ले आपकी बात, क्या सेक्शन टू सेक्शन टेन में क्लॉज बोलना है? चलो मैं आपको इसको भरोसा दिलाता हूं, भरोसा आपको ऐसे भी मेरे पे होना चाहिए, बट अगर नहीं भरोसा हो रहा है तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। ये इस बार का बजट है, ये जो बजट है, बजट में जब अमेंडमेंट होते हैं तो अमेंडमेंट होते हैं तो वो बोलते हैं ना कि आपको इस सेक्शन में अमेंडमेंट करना है। तो देखिए सेक्शन टू में, तो देखिए सेक्शन टू में ये अमेंडमेंट कर रहे हैं, तो ऐसा लिखना चाहिए ना कि सब सेक्शन चेंज होनी चाहिए, नहीं। ये देखो सेक्शन टू में कैसे अमेंडमेंट कर रहे हैं, सेक्शन टू, इन सेक्शन टू पहला क्या दे रखा है, इन क्लॉज ट्वेंटी टू, मतलब सेक्शन टू का पास में जो लिखा हुआ है वो क्लॉज है, ट्वेंटी टू क्लॉज में आपको एफ पॉइंट को और जोड़ना है करके, ठीक है, एफ पॉइंट है उस सब क्लॉज को जोड़ना है, तो सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी टू हुआ। ऐसे ही अगर मान लो जैसे टेन का अमेंडमेंट है सेक्शन टेन में देखो, तो सेक्शन टेन में क्या हुआ, सेक्शन टेन में अमेंडमेंट कर रहे हैं ये लोग, तो इन सेक्शन टेन आपको क्या दे रखा है, इन क्लॉज फोर डी, तो सेक्शन टेन के पास में लिखा हुआ है फोर डी, वो क्लॉज है। अब आप बोलोगे चलो सर यहां तो क्लॉज है, बट बाकी जगह तो कहीं सब सेक्शन होनी चाहिए, टेन को छोड़ दिया आपने, टू को छोड़ दिया, आंसर इज यस, वहां पे आपकी सब सेक्शन होगी। तो देखो जैसे ट्वेल्व ए बी सेक्शन है, तो ट्वेल्व ए बी में अमेंडमेंट करते टाइम क्या लिख रहे हैं कि in section twelve A B of the income tax act for the sub section three, तो ट्वेल्व ए बी की सब सेक्शन थ्री है, वो थ्री को ऐसे अमेंड करना है। तो आप इन चीजों को समझिए कि यहां पे कहां सब सेक्शन और कहां पे क्लॉज है, फिर कंफ्यूज मत होना कि यहां पे क्लॉज है और यहां पे सब सेक्शन है, क्योंकि मैं बोलते टाइम मैं बड़ा परफेक्टली बोलूंगा, मैं सेक्शन टेन के साथ जो बोलूंगा मैं हमेशा क्लॉज बोलूंगा।
सेक्शन 2 के साथ जो बोलूंगा मैं क्लॉज बोलूंगा, बट मैं बाकी सेक्शंस के साथ जो बोलूंगा वहां पे मैं सब सेक्शन बोलूंगा। तो ये आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि कहां सब सेक्शन यूज हो रहा है, कहां क्लॉज यूज हो रहा है। आप बोलोगे इनकम टैक्स में और कोई ऐसी जगह है कि जहां पे सर लाइक क्लॉज यूज हुआ है? मैं बता दूं आपको तीन चीजें याद रखनी है। एक तो सेक्शन हमारे इनकम टैक्स में 2 है, एक आपकी 10 है एंड एक 47 है। ये 2, 10 एंड 47, ये तीन सेक्शन ऐसी है जहां पे क्लॉज वर्ड यूज होगा। सेक्शन 2 में, सेक्शन 10 में एंड सेक्शन 47 में। ये तीन जगह ऐसी है जहां पे आपका जो है वो क्लॉज वर्ड यूज होगा, बाकी सब जगह है वो आपकी सब सेक्शन वर्ड यूज होगा करके, ठीक है। चलिए ये तो हो गई आपके सेक्शन की बात, सब सेक्शन की बात, क्लॉज की बात। चलिए अब एक बात बताओ, हम बात कर रहे हैं इनकम टैक्स की। मुझे बताओ सबसे पहले हमारी गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? सेक्शन 11 किससे रिलेटेड है? करीना, that 11 is related to the 11 is related to the trust, charitable religious trust से रिलेटेड। मुझे सबकी चैट दिख रही है तो आप बार बार ये मत लिखना करके, ठीक है, कि भाई मुझे लाइक 10 14 को कैसे 10 14 2 को कैसे बोलेंगे? तो 10 is a section, sub section 10 section, clause 14, sub clause बोलेंगे उसको। गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? राइट आंसर इज वेलफेयर के लिए। गवर्नमेंट टैक्स लेती है वेलफेयर के लिए। Right answer is government tax क्यों लेती है? आमदनी of the government to run the country. चलिए वेरी गुड। तो किसी ने बोला गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? क्योंकि गवर्नमेंट को आपने एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रखा है to run the country, run India. India को रन करने के लिए एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रखा है कि हमारा जो ब्यूटीफुल कंट्री है भारत, दैट इज इंडिया, उसको रन करना है, उसको चलाना है। उसके लिए क्या चीज की जरूरत होती है? अगर आपको कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि इंडिया को रन करना है, इंडिया को चलाना है, तो उसके लिए दो चीजों की जरूरत होती है। सबसे पहले किसी भी कंट्री को चलाने के लिए, कोई भी डिसीजन लेने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए? पावर होना चाहिए, पावर होना चाहिए। और दूसरा आपके पास क्या होना चाहिए? पैसा होना चाहिए। तो एक तो चाहिए आपके पास पावर और दूसरा आपके पास चाहिए पैसा, that is the money. One is the power, one is the money. अब एक बात समझना, हमारी जो गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट पावर कहां से लेती है? अपनी मर्जी है, वैसे लॉ बना देती है। आपने देखा होगा कि लॉ बना देती है, ये बना दिया, ये टैक्स लॉ बन गया, ये बन गया, वो बन गया। सर एक बात बताओ, ये पावर हमारे पास कहां से आती है गवर्नमेंट के पास? तो मैं बता दूं, गवर्नमेंट के पास जो है ये पावर जो आती है वो पावर आती है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, और इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उस कॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नमेंट्स को पावर दे रखी है।
और गवर्नमेंट को पावर्स दे रखी है, आपको पता है उसमें आपने ऐसा पढ़ा होगा कि कुछ तीन लिस्ट है और वो तीन लिस्ट में जो मैटर दे रखे हैं उस पे लॉ बनाने का पावर गवर्नमेंट के पास है कि जो तुम्हारी सेंट्रल लिस्ट है, जिसको अपन यूनियन लिस्ट भी बोलते हैं, यूनियन लिस्ट में कुछ मैटर ऐसे दे रखे हैं जिस पे लॉ बनाने का पावर है वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। स्टेट लिस्ट में कुछ मैटर ऐसे है जिस पे लॉ बनाने का पावर हमारी स्टेट गवर्नमेंट के पास है। एंड गाइस कॉन्करेंट लिस्ट में जो भी दे रखा है उसमें लॉ बनाने का पावर दोनों के पास है। तो कॉन्करेंट लिस्ट में तो एज सच ऐसा कुछ है नहीं करके, ठीक है, आपका state list and union list में है। तो सर एक बात बताओ, हमारी गवर्नमेंट इनकम टैक्स लेती है तो इनकम टैक्स लेने का पावर दे रखा है गवर्नमेंट को? आंसर इज यस, दे रखा है। और इनकम टैक्स लेने का जो पावर दे रखा है, इनकम टैक्स लेने का जो देखो आर्टिकल 247 है, उसका एक सेवेंथ शेड्यूल है और सेवेंथ शेड्यूल में फिर उन्होंने जो सेवेंथ शेड्यूल है उसमें ये पावर दे रखा है। और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एक एंट्री है that is the seventh schedule में, और वो entry number 82, entry number 82 of union list, union list constitution of India में जो यूनियन लिस्ट है वो यूनियन लिस्ट में एक एंट्री नंबर 82 है और 82 नंबर एंट्री है वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देती है कि गवर्नमेंट टैक्स लगा सकती है, टैक्स ऑन इनकम, इनकम पे टैक्स लगा सकती है other than agriculture income. Agriculture income को छोड़ के बाकी कोई भी इनकम होती है उस इनकम पे हमारी गवर्नमेंट टैक्स लगा सकती है, central government tax on income other than agriculture income. ये पावर कहां दे रखा है? Entry number 82 of the union list of seven schedule of article 246 में करके, ठीक है। चलो अपन एक काम करते हैं, एक बार कॉन्स्टिट्यूशन आपको बता ही देता हूं। देखो जब भी मैं आपको कुछ पढ़ाऊंगा या कुछ ऐसे भारी भारी वर्ड यूज करूंगा तो मैं आपके सामने वो चीज है वो प्रस्तुत भी करूंगा कि ये देखो यहां दे रखा है। चलिए मैं यहां पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो सर्च कर देता हूं। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ये रहा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का पीडीएफ वर्जन, इंग्लिश वर्जन। चलिए मैंने यहाँ पे आपका इंग्लिश वर्जन जो है, ये भारत का संविधान, ये तो हिंदी है, इंग्लिश इंग्लिश वर्जन करके, ठीक है। चलिए इंग्लिश वर्जन है और इसमें देखिए बहुत सारे आर्टिकल्स है। आर्टिकल्स का मतलब आप ये समझ सकते हैं कि सेक्शंस वगैरह है। अब एक बात समझना, यहां पे ये आर्टिकल है। अब इस आर्टिकल में आप देखिए यहां पे आर्टिकल नंबर आपका सबसे पहले आर्टिकल में चलते हैं अपन, और आर्टिकल में आपका 246 नंबर का आर्टिकल, आर्टिकल नंबर 246 ये रहा।
आर्टिकल नंबर 246, ये देखिए क्या लिखा हुआ, आर्टिकल नंबर 246। 246 में क्या दे रखा है? आर्टिकल नंबर 246 सबसे ऊपर देखेंगे, देखिए क्या दे रखा है। Subject matter of laws made by parliament and by the legislature of states. Means ऐसे सब्जेक्ट मैटर दे रखे हैं जिसमें हमारी पार्लियामेंट एंड जो लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट्स है वो लॉ बना सकते हैं। Subject matter of laws made by parliament, parliament का मतलब हमारा मेन जो central government, and by the legislature of state मतलब स्टेट। और ये कहां दे रखा है? 246 में ये पावर दे रखा है। अब मैं अगर आर्टिकल नंबर 246 में जाता हूं तो देखिए 246 में क्या दे रखा है। अब यहां पे ये जो है आपका, इसमें मैं गया आर्टिकल नंबर 246 में, एक सेकेंड, हाँ पहुंच गए पहुंच गए पहुंच गए, बस 246। भाई साहब कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बड़ा है ना, बोलते बदल देंगे, बदलेंगे कैसे, इतना बड़ा है कॉन्स्टिट्यूशन में 246 करके, ठीक है। चलिए अब एक बात समझना, ये तुम्हारा आर्टिकल आ गया 246 करके, ठीक है। चलिए आर्टिकल 246, 246 में क्या दे रखा है? Subject matter of laws made by parliament and by the legislature of subject the state, क्या दे रखा है? Notwithstanding anything in anything in clause number 2 and 3, means 2 या 3 में जो दे रखा है उसको छोड़ के, parliament has exclusive power to make the laws with respect of any of the matter enumerated in the list 1 in the 7th schedule in the constitution referred as the union list. इन्होंने बोला कि हमने इसका जो है शेड्यूल बना रखे है, लास्ट में शेड्यूल का मतलब ऐसे होता है ना एनक्लोज लिस्ट करके, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि हमने कुछ शेड्यूल बना रखे हैं और जो सेवन शेड्यूल की लिस्ट 1 में जो मैटर दे रखे हैं उस पर लॉ बनाने का पावर है वो हमारे किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। ऐसे का ऐसे जो आपका सेवन शेड्यूल में लिस्ट 2 है उस पर लॉ बनाने का पावर है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास है, और कॉन्करेंट वाले में दोनों के पास है, ठीक है। चलिए अपन एक काम करते हैं, सेवन शेड्यूल ही देख लेते हैं ना फटाफट करके, ठीक है। तो देखो यहां पहुंचे अपन, ये आ गया, ये आ गया, बस ये देखो ये आ गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। भाई कौन सा शेड्यूल चल रहा है यार? सेवन शेड्यूल कहाँ गया रे? आ जाओ यार, सेकेंड शेड्यूल आया अभी तो। ये तुम्हारा हो गया सिक्स्थ शेड्यूल, सिक्स के बाद तो सेवन आना ही चाहिए। ये सिक्स्थ हो गया, भाई साहब सिक्स्थ शेड्यूल बहुत बड़ा है मतलब। ये सिक्स्थ आ गया, एंड सिक्स के बाद ये देखिए आपके सामने, ओ भाई साहब ये आ गया आपका सिक्स्थ शेड्यूल ही चल रहा है अभी भी यार, ये आ गया सेवन शेड्यूल। देखो तो सेवन शेड्यूल का ये सबसे पहला आर्टिकल 246 के हिसाब से सेवन शेड्यूल। अब ये वाले जो मैटर है, इस मैटर, अरे सर कंट्रोल एफ कर दिया जो, ओ भाई साहब मुझे तो पता ही नहीं था, क्या नॉलेज है आप लोगों ने यार, थैंक यू यार मुझे बताने के लिए करके, ठीक है। अगली बार से मैं ऐसा ही करूंगा, ठीक है। चलो सेवन शेड्यूल, और सेवन शेड्यूल में आपको दे रखा है यहाँ पे कुछ ऐसे मैटर जिसपे लॉ बनाने का पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। कौन कौन से मैटर है? बड़ा सिंपल है, डिफेंस ऑफ इंडिया, इंडिया का जो डिफेंस है उससे रिलेटेड लॉ कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, सीधी सी बात है। ऐसे का ऐसे जो आर्म फोर्सेस वगैरह जितने भी ये लॉ है, ये सीबीआई, सीबीआई देखो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन याद आया, सीबीआई देखो कहां दे रखा है, एंट्री नंबर एट, एट में दे रखा है, central bureau of intelligence and investigation, CBI वगैरह। उसके बाद एक बात बताओ, इसी में आती है एंट्री नंबर आपकी 82। 82 में क्या दे रखा है? 82 में एंट्री नंबर 82 पे चलते हैं, और 82 एंट्री नंबर देखो क्या बोलती है, ओ भाई साहब ये रही एंट्री नंबर 82, और 82 में बोला हुआ है taxes on income other than agriculture income, agriculture income को छोड़ के बाकी पे टैक्स जो है, एग्रीकल्चर इनकम को छोड़ के बाकी जो भी इनकम है उस पे टैक्स हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ले सकती है। एक बात बताओ, इंडिया में एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगता है या नहीं लगता? मतलब क्या ये पावर किसी के पास है या नहीं? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास तो नहीं है, क्योंकि यहां क्लियरली बोला हुआ है taxes on income, taxes on income other than agriculture income में सेंट्रल गवर्नमेंट इनकम पे टैक्स ले सकती है एग्रीकल्चर इनकम को छोड़ के। तो क्या एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेने का राइट किसी के पास है या नहीं है? चलो बताओ फटाफट। हाँ, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेने का राइट किसी के पास है या नहीं? पहले राइट है क्या नहीं, लगता नहीं लगता वो बात की बात है, राइट है या नहीं है बताओ मुझे, राइट है या नहीं है? एग्रीकल्चर इनकम तो एग्जेम्प्ट है। Right answer is, right answer is sir agriculture income पे सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स तो नहीं ले सकती, लेकिन क्या स्टेट गवर्नमेंट को ये पावर दे रखा है? आंसर इज यस। हमारी स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स ले सकती है। और मैं बताऊं ये पावर स्टेट गवर्नमेंट को कहां दे रखा है? तो चलो स्टेट लिस्ट देखते हैं इसके बाद। तो जैसे ही सेंट्रल लिस्ट कंप्लीट हो जाती है, इसके बाद स्टेट लिस्ट चालू होती है। और स्टेट लिस्ट में अगर अपन जाते हैं तो स्टेट लिस्ट में एक एंट्री नंबर है, that is the entry number आपका, देखिए एंट्री नंबर एंट्री नंबर, एंट्री नंबर 46, और देखिए एंट्री नंबर 46 क्या बोलता है, दैट इज द, कहां चला गया रे, हाँ, टैक्सेस ऑन एग्रीकल्चर इनकम। देखो एंट्री नंबर 46, एंट्री नंबर 46 है, that is the taxes on agriculture income. तो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेने का जो राइट है वो किसके पास है? स्टेट गवर्नमेंट के पास है। स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स ले सकती है, अदरवाइज जो है वो टैक्स नहीं लगता। तो देखो अभी तक अगर मैं बोलूं कि अगर इस कंट्री को चलाने के लिए क्या चीजों की जरूरत है, one is the power, one is the पैसा। पावर जो है लॉ बनाने का पावर कहां दे रखा है आपके कॉन्स्टिट्यूशन में? आर्टिकल नंबर 246 और आर्टिकल नंबर 246 की सेवेंथ शेड्यूल है एक, और सेवेंथ शेड्यूल में लिस्ट है, one is the state list, one is the union list या सेंट्रल लिस्ट जिसको बोल सकते हो। यूनियन लिस्ट में वो वाले मैटर दे रखे हैं जिसपे लॉ बनाने का पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। उसका एंट्री नंबर 82 है जो ये पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि वो लॉ बना सकते हैं tax on income other than agriculture income. Agriculture income पे टैक्स लगाने का पावर है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास है और स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो टैक्स ले सकती है due to the entry number 46 of the state list of the seventh schedule of the article 246 of constitution of India के हिसाब से। मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ कि सर एग्रीकल्चर इनकम पे आज की डेट में टैक्स नहीं लगता, एग्रीकल्चर इनकम पे आज की डेट में टैक्स नहीं लगता, कितनी भी एग्रीकल्चर इनकम कमाओ देयर इज नो टैक्स। आपको क्या लगता है, क्या एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना? That is one question from my side. क्या एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए? What you feel, agriculture income पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए? आज की डेट में एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं है। आयुष क्या लगता है? कुछ लोग बोलते हैं नहीं लगना चाहिए, कुछ लोग बोलते हैं लगना चाहिए, राइट, कुछ बोलते हैं नहीं लगना चाहिए, बोलता है 50% लगना चाहिए। अरे भाई आज की डेट में कोई भी एग्रीकल्चर इनकम कमाता है, इवन कंपनी है, इवन कंपनी, कोई कंपनी ने मान लो फार्म लिया और फार्म पे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बनाया, भेजा, एक्सपोर्ट किया, कमाया, no tax at all. Right answer is, right answer is, देखो मेरा मानना क्या है वो मैं आपको बता दूं, आपका मानना क्या है हो सकता है। अब एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स क्यों नहीं लगता, उसके पीछे के दो रीजन है। पहला रीजन तो यह है अगर सोफिस्टिकेटेड रीजन देखें तो गवर्नमेंट फार्मर को प्रोटेक्ट करना चाहती है, गवर्नमेंट चाहती है लोग एग्रीकल्चर, और इंडिया का मेजर पोर्शन एग्रीकल्चर पे डिपेंड है पॉपुलेशन का, तो गवर्नमेंट चाहती है इस पे टैक्स ना लगाए, इस पे टैक्स जो है वो ना लगाए करके, ठीक है। तो that's why agriculture income is exempt because they want to promote the farming, that is the sophisticated way. दूसरा, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स इसलिए नहीं लगता क्योंकि मैंने तो ये देखा है कि बहुत सारे पॉलिटिशियन का एग्रीकल्चर इनकम है। आप देखोगे जितने भी पॉलिटिशियन है वो पॉलिटिशियन का एग्रीकल्चर इनकम है। बहुत सारे पॉलिटिशियन का, पी चिदम्बरम तक का एग्रीकल्चर इनकम है, बाकी को तो छोड़ दो। पी चिदम्बरम ने नर्सरी उगाई, नर्सरी से बोलते हैं उसने पौधे बेचे और बोला एग्रीकल्चर इनकम है, and it is totally exempted. उसके साथ साथ में it is a vote bank also. आज की डेट में अगर मान लो कोई सरकार एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगा ले तो गवर्नमेंट गिर जाए, मैं लिख के दे सकता हूं करके, ठीक है। और ये वाली जो गवर्नमेंट है अभी वाली, जो करंट मोदी सरकार जो है, या जिसको अपन एनडीए की गवर्नमेंट बोलेंगे, एनडीए की गवर्नमेंट में तो बीजेपी के पास मेजोरिटी नहीं है, 240 सीट से है और मेजोरिटी नहीं है। और अगर मान लो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगा दे तो भाई साहब गवर्नमेंट है वो गिर जाएगी, बिकॉज बड़े प्रोटेस्ट होंगे एंड बड़ी चीजें लाइक होगी। Now what is my opinion कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं। माय ओपिनियन, अगर आप मेरी ओपिनियन बोलोगे, पूछोगे, तो मैं बोलता हूं कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए, बिल्कुल लगना चाहिए, but there should be a threshold limit. आप एक बड़ी थ्रेशोल्ड लिमिट दे दीजिए करके, ठीक है, बड़ी थ्रेशोल्ड लिमिट दे दीजिए, बड़ी थ्रेशोल्ड लिमिट दे दीजिए। बड़ी थ्रेशोल्ड लिमिट मींस सर आप एक काम करिए, ऐसा कर दीजिए कि 50 लाख रुपए तक आप एग्रीकल्चर इनकम कमाते हो तो 50 लाख तक की एग्रीकल्चर इनकम को एग्जेम्प्ट कर दो। But why not tax on more than 50 lakh rupees? भाई अगर if any person is earning more than 50 lakh rupees then there should be the tax ना। आप 50 लाख तक की इनकम को एग्जेम्प्ट कर दो, हम ये नहीं चाहते गरीब किसान पे टैक्स लो, मैं ये चाहता ही नहीं। और इनकम हो तो टैक्स लो, और 50 लाख का एग्जेम्पशन दे दो, 50 लाख का आप बेसिक एग्जेम्पशन दे दो ना, 50 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन दे दो कि 50 लाख रुपीस तक की इनकम पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। बट जो किसान 50 लाख कमा रहा है, ठीक है, उसको टैक्स न मत लो, but when that person is earning more than 50 lakh rupees, more than crore rupees, then he should be chargeable to tax ना। आप देखो कि बहुत सारे किसान ऐसे हैं जो बड़े संपन्न किसान हैं, संपन्न means they are like you can say that वो जो किसान है उनके पास बहुत पैसा है यार, and they are earning crore of rupees from the agriculture activity. उन्होंने कंपनियां बना रखी है, फर्म बना रखी है, बड़ी बड़ी गाड़ियां लाते हैं, जी वैगन में घूम रहे हैं मान लो करके, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर केस में तो भैया टैक्स लगना चाहिए ना। When a salary employee, when he is earning 10 lakh rupees, he used to pay the tax, then why not the like uh, person who is earning income from the agriculture. तो एग्रीकल्चर की इनकम पे टैक्स लगना चाहिए, मेरा मानना यह है कि यस लगना चाहिए, it should not be like exempted. आप एग्जेम्पशन दो, बट 50 लाख, 50 लाख भी मैंने अपर साइड बोला है, गवर्नमेंट कंसिडर 20 लाख भी कर सकती है, 25 लाख भी कर सकती है करके, ठीक है। एंड उसके ऊपर की जो इनकम होगी उस पर तो टैक्स लगना चाहिए। My view is yes, it should be taxable. India will get the good tax amount from the agriculture income अगर ऐसा होता है तो। अब मैं बता दूं, अब मैं बता दूं एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है, इसकी वजह से बहुत ज्यादा मार्केट में टैक्स अवॉइडेंस भी होता है। टैक्स अवॉइडेंस का बड़ा तरीका, सिंपल सा तरीका है, आपने देखा होगा, आपने सुना होगा, अमिताभ बच्चन की एग्रीकल्चर से इनकम है। अमिताभ बच्चन जो है, अमिताभ बच्चन अपना करके, ठीक है, हाँ भाई साहब, तो उसकी भी एग्रीकल्चर इनकम है। आप देखोगे बड़े बड़े पॉलिटिशियन की एग्रीकल्चर इनकम है। और ये एग्रीकल्चर इनकम जो है ना, एग्रीकल्चर इनकम जो है, ये एग्रीकल्चर इनकम सच में होती नहीं है। बहुत बार तो ये लोग प्लानिंग करते हैं। कैसे प्लानिंग करते हैं, एक एग्जांपल मैं लेता हूं, ठीक है। जैसे मान लो मैं मेरी बात करता हूं, मेरे पास में ये खेत है राजस्थान में, ये राजस्थान में मेरे पास एग्रीकल्चर लैंड है। मीन्स लोग कैसे मजे लेते हैं देखना, एग्रीकल्चर लैंड है, ये मेरे नाम पे है, राजस्थान में है। अब ये राजस्थान में एग्रीकल्चर लैंड है, मैं मैं यहाँ पे कुछ एक्टिविटी होती ही नहीं है आजकल, बट मेरे पास मेरे पास है। अब मैं क्या करता हूं, मान लो मेरे पास में कैश पड़ा है, ब्लैक का पैसा है, कैश पड़ा है पचास लाख रुपया, पचास लाख रुपया कैश पड़ा है। मैं क्या करता हूं, इसको व्हाइट करता हूं। कैसे? बड़ा सिंपल से व्हाइट कर दूंगा। कैसे? मैं ये बोलता हूं मेरे नाम पे है एग्रीकल्चर लैंड, मैं ये बोलता हूं कि मैंने यहां पे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस किया और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस करने के बाद एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मैंने सेल कर दिया, और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मैंने सेल कर दिया, और सेल करने से मैं क्या करूंगा, एक बिल ला लूंगा। आजकल जो ये आपके एपीएमसी मंडी होती है, APMC agriculture produce market committee, तो जो मंडी होती है, मंडी में बहुत सारे सेलर होते हैं, बहुत सारे सेलर बायर होते हैं, तो उनसे क्या करूंगा, मैं सिर्फ बिल ले लूंगा। मैं उनसे सिर्फ क्या करूंगा, ये मिस्टर बीबी, मैं क्या करूंगा, बिल ले लूंगा, और मैं उससे बिल लेके मैं बोलूंगा मैंने आपको एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है, आप मेरे बैंक में पैसा दे दो। तो वो क्या करेगा, मेरे बैंक में पैसा दे देगा और मैं उसको कैश दे दूंगा। और मार्केट में ये ट्रांजैक्शन होते हैं वन टू टू परसेंट देके, और मार्केट में ऐसे ट्रांजैक्शन होते हैं। अब एक बात समझना, अब होगा क्या कि मैंने उससे बिल लिया और बिल लेके मेरे बैंक में पैसा आ गया, मैं तो बोलूंगा मैंने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है, मैंने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है, और भैया और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है, और मैं ये एग्रीकल्चर इनकम को मैं एग्जेम्प्ट करा दूंगा अंडर सेक्शन टेन वन, तो ब्लैक एंड व्हाइट बड़ा इजीली हो जाता है। या फिर आपको मैं बताऊं, बिल की भी बहुत बार जरूरत नहीं होती, छोटी सी पांच दस पंद्रह लाख की एग्रीकल्चर इनकम तो आप ऐसे ही बता सकते हो, कैश है जमा करा दो, बोलना हमने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा था, हमारे पास एग्रीकल्चर लैंड है। अब कौन देखने आया है क्या आपके पास सच में एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हुआ था या नहीं हुआ था करके, ठीक है। तो लोग ऐसी प्लानिंग क्या करते हैं, it is not a planning, it is a tax evasion करके आप गलत तरीके से कर रहे हो, but people use to do in the market.
बट मैं बता दूं, आजकल जो है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भी बड़ा होशियार हो गया है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बड़ा इंटेलिजेंट हो गया है। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आजकल क्या करता है पता है आपको? अगर मैं बता दूं, अगर बड़ा केस है जहां पे लगता है कि करोड़ों का अवॉइडेंस हो सकता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आजकल आपसे पूछता है। एक केस ऐसा आया जिसमें असेसी से पूछा कि अच्छा आपने एग्रीकल्चर इनकम बताई, फॉर एन एग्जांपल ये असेसी बोलता है कि मेरी एग्रीकल्चर इनकम है दो करोड़ रुपए की। एओ उससे पूछता है, एओ उससे पूछता है करके, ठीक है, एओ उससे पूछता है कि भाई एग्रीकल्चर इनकम है, बोला क्या आपने बोया था बताओ मुझे, मींस कौन सी क्रॉप आपने सेल की। असेसी आजकल वो भी बता देता है मैंने ये क्रॉप सेल की, ये रहा बिल। अब सच में वो एग्रीकल्चर लैंड, एग्रीकल्चर एक्टिविटी हुई थी या नहीं? एक केस में ऐसा हुआ कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने क्या किया पता है, सैटेलाइट से फोटोज मंगा ली वो खेत की। उससे पूछा अच्छा बता कौन से टाइम पे हुआ था, तो उसने बताया कि मैंने मान लो दिसंबर से लेके और मार्च तक हमने ये वाली क्रॉप जो है ये खेत में लगाई थी। Department use the technology, department ने क्या किया, हमारा जो इसरो वगैरह है उनसे उन्होंने बोल के और वहां से उस एरिया की उस पीरियड की सैटेलाइट की फोटोज मंगा ली। और सैटेलाइट की फोटो जब मंगाई तो उन्होंने देखा कि वो सैटेलाइट की फोटो में तो वहां जमीन पे कुछ है ही नहीं, there is no agriculture at all, कुछ हुआ ही नहीं, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ही वहां पे नहीं था करके, ठीक है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ही वहां पे नहीं था। और असेसी को पकड़ लिया यहाँ पे, बोला तू झूठ बोल रहा है, और उस पे मतलब लाइक केस लगा दिया। वैसे का वैसे एक और केस आया था बीच में करके, ठीक है, जिसमें एक असेसी ने पंद्रह करोड़ रुपए का इवेजन था, पंद्रह करोड़ रुपए का। उसमें क्या हुआ पता है तुमको, पंद्रह करोड़ रुपए का उसने एग्रीकल्चर लैंड बेचते हो, आपको पता है एग्रीकल्चर लैंड बेचते हो, रूरल एरिया की एग्रीकल्चर लैंड, तो उस पर टैक्स नहीं लगता। वो भाई ने उस एग्रीकल्चर लैंड को कन्वर्ट करा के उस पर कॉम्प्लेक्स बना रखा था, कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स मतलब शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बना रखा है, मतलब वहां पे कमर्शियल कॉम्प्लेक्स है, और फिर उसको बेच दिया। और उसने बोला मैंने, उसने रजिस्ट्री कराई एग्रीकल्चर लैंड के नाम से, और एग्रीकल्चर लैंड के नाम से रजिस्ट्री कराई और बोला मेरी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है। डिपार्टमेंट ने रजिस्ट्रेशन की डेट पे वहां से फोटो मंगवाई सैटेलाइट की, और सैटेलाइट की फोटो मंगवाई, और फोटो मंगवाने के बाद, ठीक है, फोटो मंगवाई और फोटो में पता चला कि जिस दिन उसने बेचा है उस दिन तो वो एग्रीकल्चर लैंड है ही नहीं, वहां पे तो कमर्शियल, वहां कॉम्प्लेक्स खड़ा हुआ है करके, ठीक है, वहां पे जो है वो तो कमर्शियल कॉम्प्लेक्स का है वहां पे। और भैया पंद्रह करोड़ रुपए का केस था, उसको पकड़ा करके। वैसे ही एक और केस में क्या होता है आपको पता है, मैं आपको आगे जाके जब बताऊंगा कि एक एग्जेम्पशन होती है टेन थर्टी सेवन की, टेन थर्टी सेवन की एक एग्जेम्पशन होती है फिफ्टी फोर बी की। उसमें क्या होता है कि एग्रीकल्चर लैंड है वो आप बेचते हो या कंपलसरी एक्वायर्ड होती है तो उसमें आपको एग्जेम्पशन मिल जाती है, लेकिन उसमें कंडीशन है कि लास्ट के दो साल वो एग्रीकल्चर लैंड एग्रीकल्चर पर्पज के लिए यूज होनी चाहिए।
एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज होनी चाहिए। असेसी ने बोला मैंने तो यूज किया था, उन्होंने देखा, देखा तो कुछ कोई नहीं रहा है वहां पे करके, ठीक है, there is no agriculture activity at all करके, ठीक है। तो भैया डिपार्टमेंट बड़ा शातिर हो गया है। आप जो आजकल सोचते हो ना कि भैया हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, बड़ा मुश्किल है, क्योंकि डिपार्टमेंट भी अब होशियार हो गया है, टेक्नोलॉजी का बहुत बढ़िया से यूटिलाइजेशन कर रहा है। आप बोलोगे सर ये सच में ऐसा होता है क्या सैटेलाइट की फोटो वगैरह मंगाते हैं? आंसर इज यस। आज गूगल करके देखना कि income tax department obtain the satellite photos to like protect from the that evasion of tax in the agriculture income. आप ऐसा कुछ हेडिंग डालना और आपको दुनिया भर के आपको आर्टिकल मिलेंगे टाइम्स ऑफ इंडिया के वगैरह, और जहां से पता चलेगा आपको कि देखो कैसे कैसे केसेस है वो मार्केट में आ रहे हैं। तो लोग ऐसा करते हैं, नहीं करना है, ये आपके लिए ध्यान रखना। मैंने आपको दो तीन चीजें यहाँ पे बताई। चलिए, बट एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए, मेरा व्यू है यस बिल्कुल लगना चाहिए, because when a person earning non-agriculture income, when he is paying the tax, if he is earning more than 7 lakh 8 lakh rupees, then if any person earning agriculture income and if that is more than 50 lakh rupees, government should charge the tax. और एक बात बता दूं, दो तीन साल पहले सजेस्ट भी किया था इन्होंने, कमेटी बनाई थी, हमारी गवर्नमेंट ने कमेटी बनाई थी और कमेटी ने सजेशन भी दिया था कि एग्रीकल्चर की इनकम जो है उस पर टैक्स लो करके, ठीक है, सजेशन भी दिया था, बट वो सजेशन को गवर्नमेंट ने माना नहीं है अभी तक। 2022 या 21 में जो एक कमीशन बनाया था, उस कमीशन ने ये रिकमेंडेशन दिया था कि there should be a tax on agriculture income after certain threshold, but still उस पर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है। चलिए अब एक बात समझना, तो पहला पावर मिल गया। अब गवर्नमेंट पैसा कहां से लाती है? एक बात बताऊं, मनी कहां से गवर्नमेंट लाएगी? तो मनी लाने के लिए सबसे पहली चीज, गवर्नमेंट पैसा कहां से लाती है? तो गवर्नमेंट पैसा जो लाती है ना, वो तीन जगह से आ सकता है। या तो गवर्नमेंट खुद के बिजनेसेस करती है, खुद के बिजनेसेस, गवर्नमेंट के बहुत सारे बिजनेसेस है, आपने देखा होगा। एग्जाम्पल के लिए गवर्नमेंट की बहुत सारी कंपनियां हैं। एग्जाम्पल के लिए गवर्नमेंट का बिजनेस जैसे रेलवे है, या फिर बहुत सारी गवर्नमेंट की कंपनियां, एलआईसी है, या फिर आपका बीपीसीएल है, या फिर आपका आईओसीएल है। ये जितनी भी गवर्नमेंट की कंपनियां हैं, ये गवर्नमेंट बिजनेस करती है। दूसरा, गवर्नमेंट पैसा मांगती है आपसे, मीन्स आप उसके पेरेंट्स हो ना, तो आपको पैसा देना पड़ेगा, और आपसे पैसा मांगती है in the form of the taxes. आपसे गवर्नमेंट पैसा मांगती है in the form of the taxes. And guys, taxes के बाद में अगर इससे भी गवर्नमेंट की नीड पूरी नहीं होती तो गवर्नमेंट क्या करती है, लोन लेती है। आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट ने लोन ले लिया, लोन ले लिया, जैसे वर्ल्ड बैंक से लोन लिया, आईएमएफ से लोन लिया करके, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, उससे लोन लिया, तो लोन लेती है। तो देखो सबसे पहले गवर्नमेंट पैसा कहां से जुटाती है? गवर्नमेंट के बिजनेसेस हैं, जैसे रेलवे है, एलआईसी है, बीपीसीएल है, आईओसीएल है, वहां से। उसके बाद में गवर्नमेंट का अगर पेट नहीं भरता इससे जितनी चाहिए उससे, टैक्सेस से, और उसके बाद में लोन। तो first priority government business, second is a taxes and third is a loan. Jin countries में, जैसे दुबई है, तो दुबई में टैक्स नहीं लगता, क्योंकि दुबई में टैक्स लोन का सवाल ही नहीं होता, उनके बिजनेसेस वगैरह से इतना उनको पैसा मिल जाता है, जैसे पेट्रोल बेच के, ये बेच के उनको बहुत पैसा मिल जाता है, तो टैक्सेस तक आते ही नहीं, लोन भी नहीं आते। हम लोग गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट क्या करती है, पहले बिजनेस भी करती है, फिर आपसे टैक्सेस लेती है, और फिर अगर टैक्सेस से भी पैसा पूरा नहीं होता तो फिर वो क्या करती है, लोन लेती है। अब एक चीज समझना, आपके जो टैक्सेस है ना, वो इंडिया में दो तरीके के टैक्सेस होते हैं। One is your direct tax, one is your direct tax and one is your indirect tax. One is your direct tax and one is your indirect tax. अब एक बात समझना, डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, इनडायरेक्ट क्या टैक्स क्या होता है। तो डायरेक्ट टैक्स मतलब ऐसा टैक्स जो डायरेक्टली आपसे ले लिया जाता है, मतलब जिसका टैक्स है उसी से गवर्नमेंट टैक्स लेगी, that is called direct tax. मेरा इनकम टैक्स है, मेरे से ही लेने वाले हैं, that is called direct tax. Indirect tax क्या होता है कि जो टैक्स इनडायरेक्टली लिया जाता है, मतलब गवर्नमेंट कलेक्ट किसी एक पर्सन से कर रही है, बट अल्टीमेटली उसका बर्डन जो है वो शिफ्ट होने वाला है अल्टीमेट कंज्यूमर पे, अल्टीमेट कंज्यूमर पे, that is called your indirect tax. Example के लिए जीएसटी। अब एक बात बताऊं, आपने हमारा बैच लिया, मान लो हमारे बैच का फीस आपने फोर्टीन थाउजेंड पे किया, तो फोर्टीन थाउजेंड पे करते टाइम ऐसा बार बार बोलते हो ना, हमने बीबी सर को फोर्टीन थाउजेंड दिया है, नहीं मेरे को फोर्टीन थाउजेंड नहीं दिया, आपने फोर्टीन थाउजेंड हमको दिया है ना, इसमें एक कंपोनेंट जीएसटी का भी है और इसमें एटीन परसेंट जीएसटी है। तो अगर आप देखोगे fourteen thousand rupees divide by one hundred and eighteen multiply by eighteen, it's comes to the two one five, two one three five या थ्री सिक्स। आपने two thousand one hundred thirty six rupees है वो आपने जीएसटी पे किया है, टू वन थ्री सिक्स आपने जीएसटी पे किया है, एंड बाकी वाला जो है वो हमारा डीटी का फीस है। तो आप जो बोलते हो ना कि लाइक हमने तो बीबी सर को फोर्टीन थाउजेंड दिया है, नहीं, फोर्टीन थाउजेंड हमको नहीं दिया है, बाकी वाला आपने गवर्नमेंट को दिया है, ठीक है। तो उनसे भी पढ़ लो करके, उनसे पूछ लो, बाकी वाला आपने उनको दिया है, हमको जो दिया है वो फोर्टीन थाउजेंड माइनस टू वन थ्री सिक्स को हम लेस कर देंगे, बाकी जो बचेगा वो हमारे पास आया है, इतना हमने जीएसटी है वो गवर्नमेंट को आपका पे कर दिया करके, ठीक है। चलिए, ये बोलता है कैश में ले लो, बिल मत काटना करके, ठीक है। भाई साहब ये रहने दो, हमसे ना हो पाए, हमको बड़ा डर लगता है करके इन सब चीज़ों से, ऐसे सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। और मैं तो यार एथिकल प्रैक्टिस पढ़ाने वाला हूँ आपको, और आप इवेजन की बात कर रहे हो, टैक्स अवॉइडेंस की बात कर रहे हो, नहीं। तो देखो इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है कि आप देखो, आपने टैक्स दिया हमको, हमने आपसे कलेक्ट करके गवर्नमेंट को जमा करा दिया, that is called indirect tax. Direct tax क्या होता है? जिसका टैक्स है उसी से लिया जाता है। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? इनडायरेक्टली कलेक्ट किया जाता है, that is called indirect tax. अब एक और चीज समझना, एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ मुझे, गवर्नमेंट के लिए कौन सा टैक्स कलेक्ट करना इजी रहता होगा, डायरेक्ट टैक्स या इनडायरेक्ट टैक्स? गवर्नमेंट के लिए कौन सा टैक्स कलेक्ट करना इजी रहता होगा? डायरेक्ट टैक्स में example is income tax and it is GST है, कस्टम्स है, और भी कोई ऐसे आपके एक्साइज है, वो इनडायरेक्ट टैक्स। गवर्नमेंट के लिए कौन सा टैक्स कलेक्ट करना इजी रहता होगा? गवर्नमेंट इजीली कलेक्ट कर लेती है, ऐसे बैठे बैठे इजीली, ऐसे ऐसे इजीली कलेक्ट। मुझे कौन सा टैक्स कलेक्ट करना गवर्नमेंट के लिए इजी रहता होगा? Right answer is indirect tax या डायरेक्ट टैक्स? हाँ, राइट आंसर इज गवर्नमेंट के लिए कौन सा टैक्स कलेक्ट करना इजी रहता होगा? राइट आंसर इज गवर्नमेंट के लिए इनडायरेक्ट टैक्स है वो कलेक्ट करना इजी है as compare to direct tax. ऐसा क्यों? क्योंकि देखो इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है ना बहुत बार कि जो बंदा टैक्स भरता है उसको पता ही नहीं होता वो टैक्स भर रहा है। जो बंदा टैक्स भरता है उसको पता ही नहीं होता कि वो टैक्स भर रहा है, पता ही नहीं होता कि उसको टैक्स भर रहा है वो, that is called indirect tax. तो गवर्नमेंट के लिए इजीली कलेक्ट हो जाता है। आपने एडमिशन लिया डीटी का, आपने फोर्टीन थाउजेंड पे किया, आपको पता है उसमें से टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड है वो मोदी जी को दिया, नहीं, आप, आपको पता ही नहीं चला आपने टैक्स भरा है। तो इसके लिए गवर्नमेंट के लिए ये टैक्स पे करना है ना बड़ा इजी है। लेकिन गाइज ये जो टैक्स पे करना है ना, इसमें ये बड़ा दिक्कत वाला है, क्योंकि अपने सीधा दिल पे दुखता है, यहां पे दर्द होता है। आप सोचिए इंडिया में टैक्स स्ट्रक्चर ऐसा है कि आप अगर हंड्रेड रुपीज कमाते हैं तो देयर मे बी पॉसिबिलिटी कि आपको टैक्स है वो फोर्टी थ्री परसेंट तक लग सकता है। मींस आपको फोर्टी थ्री रुपीज है वो आपको गवर्नमेंट को देने पड़ेंगे। तो ये जो है ना, ये सीधा यहां पे, यहां पे दर्द होता है, यहां पे दर्द होता है, कहां पे, यहां पे दर्द होता है करके, ठीक है, पता चलता है आपको कि अरे यार इतना टैक्स भरना है। तो ये गवर्नमेंट के लिए थोड़ा दिक्कत वाली बात है, क्योंकि लोग चोरी करने की कोशिशें यहां करते हैं।
तो इजी गवर्नमेंट के लिए कलेक्ट करना इनडायरेक्ट टैक्स है, डीटी है वो आपका डिफिकल्ट है क्योंकि लोगों के सीधे यहां दिल पे दर्द होता है, इसके लिए डीटी है वो थोड़ा डिफिकल्ट है। उसके बाद एक चीज समझना, जब डीटी डिफिकल्ट था इसीलिए तो इन्होंने एक टीडीएस कॉन्सेप्ट लाया। आपको पता है टीडीएस कॉन्सेप्ट, टीडीएस टीडीएस क्यों लाया, 43% कैसे आया बताएंगे आपको। हाँ तौबा तौबा, हाँ बताएंगे, हाँ 43% कैसे आएगा एक दो दिन में पता चल जाएगा। एक बात बताओ, डीटी जो है उसमें टीडीएस कॉन्सेप्ट लाया। टीडीएस क्यों लाया? क्योंकि लोग टैक्स भरते ही नहीं थे, लोग जो है वो टैक्स भरते ही नहीं थे, तो उन्होंने टीडीएस लाया कि जहां से आपकी इनकम आ रही है ना उसी पे कुछ पहले ही टैक्स कट जाए, that is concept is called TDS. अब एक बात बताऊं, टीडीएस का परफेक्ट एग्जांपल समझने के लिए आप एक आप खुद का एक एग्जांपल लो। मान लो आपको आज एक नोटबुक खरीदनी है और नोटबुक खरीदने के लिए आपने मम्मी से सेवेंटी रुपीज मांगे। आपकी मम्मी से आप जाके मम्मा को बोलते हो कि मम्मा मम्मा मुझे सेवेंटी रुपीज चाहिए, बीबी सर ने बोला है एक टू हंड्रेड पेजेस की नोटबुक लानी है। मान लो आपकी मम्मा के पास में सेवेंटी रुपए छुट्टा नहीं था, मम्मा ने आपको सौ रुपया दे दिया। तो मम्मा ने आपको सौ रुपया दिया, आप चुपचाप सौ रुपए लेके घर से निकल गए, आप नोटबुक लेके आ गए। एक वीक के बाद मम्मा को याद आता है और मम्मा आपसे मांगती है कि बेटा वो सेवेंटी रुपीज की नोटबुक लाई थी, थर्टी रुपीज तू मुझे वापस दे देना, थर्टी रुपीज मुझे दे। अब क्या होगा उस दिन? उस दिन दो चीजें हो सकती है, या तो आपके पास वो थर्टी रुपीज है ही नहीं, उससे आपने चिप्स खा ली करके, ठीक है, उससे आपने जो है वो मतलब टाइम पास कर दिया, वो वड़ा पाव खा लिया, उससे थर्टी रुपीज है ही नहीं आपके पास। तो आप क्या बोलोगे, मम्मा कौन सा तीस रुपए है ही नहीं मेरे पास, तीस रुपए खत्म हो गया। या फिर आपके पास है तो आप मम्मी को जब वो तीस रुपया दोगे ना, वो तीस रुपया जब मम्मी को दोगे ना तो बड़ा दुख होगा। आप जब तीस रुपया मम्मा को देते हुए क्या बोलोगे पता है कि ले ये तीस रुपया तेरा, क्या मुझे क्या विजय माल्या समझती है, मैं क्या तीस रुपए लेके भाग जाऊंगा, मैं क्या अमीर बन जाऊंगा, मैं क्या मतलब इंग्लैंड चला जाऊंगा। आप ऐसा मम्मी के सामने वो तीस रुपया फेंक के बोलोगे। एक बात बताऊं, उस दिन मम्मी ने शायद आपको सेवेंटी ही दे दिया होता तो इतना बुरा नहीं लगता जितना सौ दे के तीस रुपया वापस मांगना बुरा लगता है। Same concept is a TDS. अगर आपकी पूरी इनकम आ जाती करके आपके हाथ में तो भैया टैक्स भरने में थोड़ी दिक्कत आती। तो आजकल हम लोग क्या करते हैं कि भाई अगर टेन परसेंट कट के ही आया है, प्रोफेशनल फीस है, टेन परसेंट कट के ही आया, तो हमको लगता है चलो यार टेन परसेंट तो चला गया। हमारे शुभम सर और आकाश सर जो पढ़ाते हैं वो तो क्या बोलते हैं कि सर हमारा टीडीएस ही आप थर्टी परसेंट काट लो। तो मैं क्या करता हूं, उनका टीडीएस ही ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंट है वो काट लेता हूं करके, जिससे कि उनको बाद में जाके यहाँ दिल पे दर्द ना हो रिटर्न फाइल करते टाइम कि टैक्स भरना है। So that's why they introduce the concept TDS. अब मुझे एक और बात बताओ, मुझे बताओ गवर्नमेंट को ज्यादा रेवेन्यू किससे होता होगा, डायरेक्ट टैक्स से या इनडायरेक्ट टैक्स से? मतलब आज की डेट में, पहले हो सकता है कुछ भी था, आज की डेट में आपको क्या लगता है?
कीर्ति, कीर्ति पूछती है कि सर हमारा हार्ड अर्न मनी है, हम गवर्नमेंट को इतना टैक्स दे देंगे तो बचेगा क्या हमारे पास में? गवर्नमेंट को ज्यादा रेवेन्यू किससे होता होगा, डीटी से या आईडीटी से? Right answer is guys, right answer is, यहां पे बहुत सारे लोगों का आंसर आईडीटी आया है, but guys now case is reverse. अब गवर्नमेंट को डायरेक्ट टैक्स से ज्यादा रेवेन्यू है as compare to indirect tax. मतलब आप, क्योंकि गवर्नमेंट ने इस बार जो बजट दिया, बजट से पहले ये लोग एक ग्लांस देते हैं और अगर आप देखोगे तो इसमें इन्होंने जो हाईलाइट दी है उसमें बताया है कि गवर्नमेंट को रेवेन्यू, ये देखो मैं कहां से ले रहा हूं, जो बजट है उस बजट में उन्होंने बताया कि गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से आता है और पैसा कहां को जाएगा। उसमें देखोगे तो इनकम टैक्स से रेवेन्यू ज्यादा है एज कंपेयर टू जीएसटी आज की डेट में। तो देखो रुपीज कम फ्रॉम, पैसा गवर्नमेंट के पास कहां से आ रहा है? एक टाइम था जब आपका इनकम टैक्स से गवर्नमेंट को सिर्फ 10 टू 12% रेवेन्यू आता था, but now it is a 19%। 19% revenue है वो गवर्नमेंट को कहां से आने वाला है? इनकम टैक्स से आने वाला है। उसके साथ साथ में यूनियन एक्साइज ड्यूटी है, एक्साइज ड्यूटी जो यूनियन वाला है उससे 5%, जीएसटी से 18% है। तो देखो जीएसटी से 18% है और इनकम टैक्स से 19% है, लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग चीज, कॉर्पोरेट टैक्स से 17% है। तो कॉर्पोरेट टैक्स भी तो इनकम टैक्स का ही पार्ट है। एक बात बताओ, कॉर्पोरेट टैक्स मतलब कंपनियों को टैक्स, तो जो कंपनीज को टैक्स लग रहा है वो भी तो कंपनीज को जो टैक्स लग रहा है वो भी तो इनकम टैक्स ही, अपन उसको बोलते भले अलग से कॉर्पोरेट टैक्स है, but it is also income tax. तो आज की डेट में अगर आपको कोई ये पूछे कि ज्यादा रेवेन्यू जीएसटी का है या इनकम टैक्स का है, तो यहां पे मैं बोलूंगा इनकम टैक्स का है। और अगर कॉर्पोरेट टैक्स को जोड़ते हो तो, तो और भी ज्यादा हो जाएगा। तो 19% एंड 17% it's comes to the 36%। 36% revenue है वो आपका डायरेक्ट टैक्सेस से आता है, और बाकी ये जो रेवेन्यू है एक तो आपका 18% और एक 5% है, ये गवर्नमेंट को इनडायरेक्ट टैक्सेस से आता है करके, ठीक है, ये तुम्हारा इनडायरेक्ट टैक्सेस से आता है। बाकी कस्टम से 4% रेवेन्यू आता है। उसके बाद में जो क्या बोलते हैं नॉन टैक्स रिसिप्ट से 9% गवर्नमेंट इतना लोन लेगी। देखो 27% है उतना गवर्नमेंट है वो लोन लेके बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज जो है इससे गवर्नमेंट को रेवेन्यू आएगा। तो इस साल जो पैसा आएगा, एक रुपए में कितना पैसा कहां से आ रहा है और पैसा जा कहां रहा है, तो पैसा जा कहां रहा है करके, ठीक है, तो यहां पे जा कहां रहा है आपके other expenditure, pension, interest payment में हमारा 19% जाता है। सोचो एक साल में गवर्नमेंट जितना इनकम टैक्स ले रही है ना, उतना 19% है वो सिर्फ लोन का इंटरेस्ट पे करने में जा रहा है गवर्नमेंट का। इतना लोन ले रखा है तो लोन का इंटरेस्ट पे करने में, इंटरेस्ट पेमेंट में ही इतना चला जाता है करके, ठीक है। चलिए अब एक बात समझना, तो मैंने आपको यहाँ पे क्या बताया, यहाँ पे मैंने आपको बड़ी सिंपल सिंपल सी चीजें बताई और सिंपल सिंपल सी चीजें आज आपको मैंने बताई करके, ठीक है। आज का लेक्चर अपन यहीं पे वाइंड अप करेंगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ेंगे। तो मैंने आपको सिर्फ क्या बताया आज, एक बार मैं वापस से इस चीज को रिवाइज करा देता हूं जो मैंने आपको बताया। मैंने आपको आज जो बताया वो क्या बताया, सबसे पहले आपके सिलेबस के बारे में आपको बताया और सिलेबस में क्या रहेगा, कैसे रहेगा, क्या क्या चीजें हैं, कौन कौन से टॉपिक्स है, कितना उसका वेटेज है, वो सब चीजें बताई। उसके साथ में मैंने आपको बताया आपको कौन सी बुक मिलेगी। उसके साथ में इनकम टैक्स लॉज हम पढ़ने वाले हैं, एक्ट तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लॉज पढ़ने वाले हैं, सेक्शंस को कैसे रीड करना है, क्लॉज कब आएगा, सब सेक्शन कब आएगा, इंडिया को रन करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में पावर दे रखी है, पावर कहाँ दे रखी है आपका आर्टिकल 246 में, और 246 जो आर्टिकल है उसका सेवन शेड्यूल है और सेवन शेड्यूल में तीन लिस्ट दे रखी है, उसमें यूनियन लिस्ट है, उसकी एंट्री नंबर 82 है, वो गवर्नमेंट को पावर देती है कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स ले सकती है on tax on income other than agriculture income. State government भी ले सकती है वो एग्रीकल्चर इनकम पे, वो पावर दे रखा है स्टेट लिस्ट में। बाकी मैंने आज जनरल डिस्कशन किया। आज का लेक्चर जो है वो बड़ा हल्का फुल्का ही लेक्चर था, इनकम टैक्स ऐसे हल्का फुल्का ही रहेगा, डोंट वरी, आपको बहुत मजा आएगा इनकम टैक्स में करके, ठीक है। और इनकम टैक्स में आपको बहुत मजा आएगा, आपको interesting, this paper is interesting, you have to develop the interest, आप अपना इंटरेस्ट है वो इस पेपर में डेवलप करिए, आपको बहुत मजा आएगा। बस मेरी दो तीन रिक्वेस्ट है, एक तो जो मैं पढ़ाता हूं और उस दिन मैं बोलता हूं आधा घंटा रिवाइज करके आना है तो आना है। अगर आपको मैंने बोला आज एक घंटा रिवाइज करके आना है तो आना है। अगर मैंने कुछ होमवर्क दिया है तो वो आपको करना है तो वो आपको करना है। ये कुछ दो तीन चीजें मैं आपको टेस्ट पेपर दूंगा, वो टेस्ट पेपर सॉल्व करना है तो करना है। तो ये सब चीजें आप अगर फॉलो करोगे, ये सब्जेक्ट आप इजीली क्रैक कर जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, तो आज का अपना इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, बेसिक लेक्चर था। कल से हम चालू करेंगे बजट के बारे में, इस बजट में क्या अमेंडमेंट आए, टैक्स रेट, कल से हम चालू करेंगे टैक्स रेट वाला टॉपिक कि आपके एग्जाम के लिए टैक्स रेट्स क्या है, कैसे है। तो कल से जो पढ़ेंगे that will be like examination perspective है, वो रिलेवेंट है, वो चालू होगा। तो कल अपन इसके आगे पढ़ेंगे। आज के लिए इतना बहुत है। Thanks a lot people, that's enough for today from my side.